हेलो दोस्तों, App Adda की वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। चलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Awesome Proxy एप्लीकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एप्लीकेशन क्या है, इस एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल के अंदर प्रॉपरली तरीके से किस प्रकार से यूज़ कर सकते हो, सभी जानकारी इसी वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। एप्लीकेशन का जितना दोस्तों इंटरफेस मज़ेदार है, उससे ही कहीं ज़्यादा मज़ेदार आज की वीडियो होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ये एप्लीकेशन के बारे में आपने सुना होगा, मोस्ट पॉपुलर एप्लीकेशन है दोस्तों। दस मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन के अंदर अभी अभी अपडेट आया, देख सकते हो लास्ट अपडेट इकतीस जुलाई को अभी अभी अपडेट आया। तो अपडेट के बाद कैसे यूज़ करोगे, क्या इसमें चेंजेस हुए, सभी चीज़ें बताने वाला हूँ। इस एप्लीकेशन का काला सच भी बताने वाला हूँ। अपडेट के बाद काला सच यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो professional and reliable proxy master application है दोस्तों। स्पीड अप नेटवर्क है कि यहाँ पर आप इजीली कर सकते हो। अब इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, यहाँ से इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ से परमिशन दे देनी है, अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसके बाद नीचे की तरफ एग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा वेट कर लेना है, एप्लीकेशन इस प्रकार से ओपन हो जाता है। अभी फिलहाल में यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ कैंसिल का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ से आप देख सकते हो, वीडियो आपको ध्यान से देखनी है। सबसे पहले ऊपर की तरफ आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो वीपीएन सर्वर के ऑप्शन मिल जाते हैं। उसी के नीचे यहाँ पर आपको एक बड़ा सा होम बटन मिल जाता है। अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपका वीपीएन ऑटोमेटिकली रैंडम सर्वर के अंदर कनेक्ट हो जाता है। अगर आपको सर्वर सिलेक्ट करके कनेक्ट करना है तो ये जो सर्वर का ऑप्शन आ जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हो कितने सारे सर्वर मिल जाते हैं। कोई भी सर्वर पर क्लिक करके आप अपना वीपीएन ईजिली कनेक्ट कर सकते हो। ऊपर की तरफ रिफ्रेश का भी ऑप्शन है, रिफ्रेश भी कर सकते हो। अब मैं यहाँ पर आपको एक सर्वर सिलेक्ट करके बताता हूँ, जैसे कि ये सर्वर पर मैंने क्लिक कर लिया है। उसके बाद यहाँ से मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद कनेक्शन रिक्वेस्ट आ जाती है, तो यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर आपको एक्टिविटी विजिट होते हुए दिखाई देंगी। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और देख सकते हो यहाँ पर आपका वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा। कुछ ही सेकंड के अंदर यहाँ पर आपका वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऐड आ जाती है, ऐड को यहाँ पर आपको हटा देना है। देख सकते हो ऐड को हटाने के बाद कंट्री मैंने यहाँ पर जो सिलेक्ट की थी, नेटवर्क टेस्ट कर सकते हो। उसके बाद सिक्योरिटी और लोकेशन भी चेक कर सकते हो। यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ और देख सकते हो इस प्रकार से कनेक्ट होने के बाद आपको इंटरफेस दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, अपडेट के बाद इस प्रकार से यहाँ पर आप Awesome Proxy Vpn एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। सही से यूज़ करने का तरीका बता दिया है। डिस्कनेक्ट करना है, ये वाले टाइमिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आ जाता है, इस पर क्लिक कर लेना, आपका वीपीएन डिस्कनेक्ट हो जाएगा। सही से यूज़ करने का तरीका भी बता दिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब।